Hello friends, welcome to my YouTube channel Tadka Rasoi Me. आज हम बनाने वाले हैं सरसों का साग। ठंड में तो कई प्रकार के साग मिलते हैं और हर एक साग का अपना ही अलग स्वाद होता है। तो उसी में से एक है सरसों का साग, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट होता है फ्रेंड्स। तो चलिए जानते हैं हम इसके तरीके को कि किस तरह से ये हमारा जो साग है बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होगा। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। सरसों का साग बनाने के लिए हमने यहाँ पे सरसों के पत्ते लिए हैं। तो ये देखिए, तो इसको हमने पानी से धुल के अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है और इसकी एकदम मोटी मोटी डंडियाँ हमें नहीं लेनी है। इस तरह से थोड़ी मुलायम वाली ही डंडियाँ को हमने इसे पत्ते में रखा है। और इसके साथ ही में हमने यहाँ पे लिया है बथुआ और पालक, इनको भी हमने पानी से अच्छी तरह से धुल के साफ़ कर लिया है। तो बथुआ और पालक को हमने यहाँ पे बराबर मात्रा में लिया है। जैसे हमने यहाँ पे 500 ग्राम सरसों लिया है तो उसके लिए हमने यहाँ पे 200 ग्राम बथुआ और 200 ग्राम पालक लिया है। इन सरसों, बथुआ और पालक, इन सभी को हम एकदम बारीक कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सभी को कट कर लिया है। अब एक कढ़ाई में हम डाल लेंगे एक कप पानी। पानी को हम गर्म होने देते हैं। ट्रेडिशनली तो इस साग को जो है उसे हांडी बनाया जाता है, बट हम यहाँ पे इसे कढ़ाई में ही एकदम आसानी से बना के तैयार कर लेंगे। एकदम स्वादिष्ट ही हमारा साग बन के तैयार होगा कढ़ाई में ही। तो पानी हमारा गर्म हो गया है, तो इसमें हमने यहाँ पे सरसों के पत्ते को जो हमने बारीक कट किया था उसको हमने यहाँ पे डाल लेना है। और इसी के साथ में हम यहाँ पे बथुआ और पालक को भी डाल लेंगे। तो बथुआ और पालक डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो इस तरह से हम यहाँ पे नमक को डाल देंगे और इसे एक बार हम इसे थोड़ा सा अलट पलट लेंगे, यानी नमक को मिला लेंगे और इसे हम इसे नीचे ऊपर कर लेंगे। तो साग फ्रेंड्स गल के कम हो जाता है, तो उसी अनुसार आप नमक को डालें, ज़्यादा नमक न डालें। तो ये देखिए, इस तरह से थोड़ा सा उलट पलट लें। अब इसे हम ढक देंगे। तो इस तरह से मीडियम फ्लेम पे हम इसे ढक देंगे। थोड़ी देर बाद फिर से हम ढक्कन को हटाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, साग कैसे अब गल के थोड़ा कम हो गया है। तो इसे फिर से इसे उलट पलट लें। तो अब जब हम इसे ढकेंगे ना, तो इसे हम पूरा कवर नहीं करेंगे, थोड़ा सा इस तरह से हम इसे गैप रखेंगे, जिससे कि जो सरसों का थोड़ा कड़वापन होता है ना, यानी हार्ड वाला फ्लेवर, वो थोड़ा सा इसमें से ऐसे निकलता रहे भाप के सहारे, ऐसे कढ़ाई में ही वापस ना जाए। तो फिर से हम यहाँ पे इसे ढक्कन को हटाएंगे। अब अब इसे हम क्या करेंगे ना फ्रेंड्स, ऐसे देखिए, ऐसे अलट पलट के थोड़ा सा चला लेंगे। तो साग जब हमारी थोड़ी गल गई है तो अब इसे हमें एकसार करना है। तो जो ट्रेडिशनली इसे जो चलाने का तरीका है ना फ्रेंड्स, उसे मथनी से या फिर दाल निकालने वाले इसे स्पेचुला से इसे चला के इसे एकसार करते हैं। हम यहाँ पे इसे पोटैटो मैशर की सहायता से इस तरह से इसे चलाते हुए एकसार कर लेंगे।
तो देखिए इस तरह से एकदम अच्छे से हमारा साग एकदम एक सार हो जाएगा और इसे एकदम आसान भी होता है चलाना। तो बस इस तरह से हमें हल्का हल्का मसल के इसे चला लेना है बीच बीच में। तो फिर से हमने यहाँ पे इसे ढक दिया है, थोड़ा सा इसे हमें खुला ही रखना है। और फिर से हम लिड को हटाएँगे और फिर से इसे हम इसे पोटैटो मैसर की सहायता से ही इसे चला लेंगे। थोड़ा सावधानी से चलाएँ फ्रेंड्स, यानी कि एक साइड में ज़्यादा से प्रेशर न देने तो कढ़ाई इसे गैस से नीचे आ जाएगी। तो थोड़ा सावधानी बरतते हुए कढ़ाई को अच्छे से किसी पकड़ की सहायता से पकड़ लें और फिर इसे पोटैटो मैसर की सहायता से बीच बीच में इस तरह से चलाते रहें, जिससे कि साग हमारा एक सार हो जाएगा। तो देखिए धीरे धीरे कैसे साग हमारा गल रहा है और एक सार हो रहा है ना। तो देखिए अब साग थोड़ा हमारा गल गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे एक टेबल स्पून घी। इसके साथ ही में हम डाल देंगे लहसुन बारीक कटा हुआ। तो हमने यहाँ पे छः सात कली लहसुन को बारीक कट करके डाल दिया है। अब इसी के साथ में हम डाल देंगे हरी मिर्च। तो हमने यहाँ पे दो हरी मिर्च को भी बारीक कट करके डाल दिया है। इसे हम मिला लेंगे और इसे हम ढक देंगे और साग को हम पकने देंगे। तो जब तक हमारा साग पक रहा है तब तक इसको हमें बाइंड करने के लिए इसमें हम यहाँ पे ले लेंगे दो टेबल स्पून मक्के का आटा। इसमें हम डाल लेंगे थोड़ा सा पानी और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे, जिसका कि भी साग पकने के बाद में हम इसे डालेंगे लास्ट स्टेज में। तो इस तरह से हमें इसे अच्छे से डाल के मिला लेना है पानी के साथ में, जिससे कि इसमें गुठलियाँ ना आए। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें तैयार कर लेना है। तो फिर से हम चलते हैं साग की तरफ और इधर हमने लिड को हटा लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से ही पोटैटो मैसर के साथ से आप साग को एक सार कर लें। आप चाहें तो मथनी या फिर इसे दाल निकालने वाली स्पैचुला से भी इसे चला सकते हैं, यानी कि इसे घोट घोट के बनाया जाता है जिससे कि एकदम एक सार हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस का फ्लेम हमने लो कर लिया है और अब इसमें हमें मक्के काटे का घोल डाल लेना है। तो इस तरह से पूरे घोल को डाल लें और इसे मिला लें। पहले लो फ्लेम करके इसे मिला लें, फिर मीडियम फ्लेम पे इसे तीन से चार मिनट के लिए हम पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में ही एक कप पानी को डाल लिया था, जिससे हमें बार बार पानी डालने की आवश्यकता नहीं हुई है। तो इस तरह से मिला लें मक्के के आटे को और तीन चार मिनट के लिए हम इस तरह से ही मीडियम फ्लेम पे इसे पका लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, तीन चार मिनट के लिए हमने यहाँ पे साग को मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लिया है। तो ये देखिए इसका हमारा साग एकदम अच्छे से पक के तैयार हो गया है। तो ये देखिए कैसे इसमें बाइंडनेस भी आ गई है मक्के के आटे की वजह से। तो बस अभी इसे हम रखते हैं साइड में और इसके लिए हम तैयार करेंगे एक मसाला। तो उसके लिए एक पैन में हम डाल लेंगे एक टेबल स्पून घी। घी हमारा मेल्ट हो गया है तो उसमें हमने डाल लिया है हाफ टी स्पून जीरा। तो जीरा हमारा थोड़ा पक गया है तो अब इसमें डाल लेंगे हम बारीक कटा हुआ लहसुन। फिर से हमने यहाँ पे छः सात किलो लहसुन को इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है और इसे हमने यहाँ पे डाल लिया है। और इसी के साथ में हम डाल लेंगे अदरक और हरी मिर्च। तो लहसुन को थोड़ा सा इसे पका लिया, यानी कि उसका कच्चापन निकल जाने के बाद में हम इसे अदरक और हरी मिर्च को भी डाल लेंगे और इसे भी चला देंगे थोड़ी देर के लिए हम, जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए अदरक मिर्च का। तो एक टुकड़ा अदरक को हमने इसे बारीक चॉप करके डाला है और इसी के साथ में हमने यहाँ पे दो हरी मिर्च डाला है। तो अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटर को हमने यहाँ पे बारीक कट करके डाल लिया है। तो टमाटर डाल के हम इसे मिला लेते हैं और अब इसमें हम टमाटर को गलाने के लिए डाल लेते हैं नमक, यानी कि मसाले के अकॉर्डिंग हम डाल लेंगे इसमें नमक। और इसी के साथ में हम डाल लेते हैं हल्दी पाउडर और इसे मिला लेते हैं और इसे ढक देते हैं हम। टमाटर के गलने तक हम इसे पका लेंगे। तो बस अब इसे हम ढक देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं, यानी एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। तो इस तरह से हमें थोड़ा सा देखिए चला लीजिए। तो देखिए मसाला हमारा एकदम अच्छे से परफेक्ट बन के तैयार हो गया है। तो बस अब हम क्या करेंगे कि गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इस मसाले को हम सरसों के साग में डाल लेंगे। बस अब हम मसाले को सरसों के साग में डाल लेते हैं और मसाले के साथ में हम सरसों के साग को अच्छे से मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट के लिए फिर से हम पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो इस तरह से मसाले के साथ में इसे अच्छे से पका लें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे मसाले के साथ में सरसों के साग को अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हमने तीन चार मिनट के लिए पका लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा साग बन के तैयार हो गया है। इसे हम सर्व करने के लिए एक बाउल में निकाल लेंगे। तो इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और एक तड़का मैं यहाँ पे इसे फिर से लगाऊंगी, जिससे कि इसकी थोड़ी गार्निशिंग भी हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने एक तड़का पैन में डाल लिया है एक टेबल स्पून घी। तो हमें फ्रेंड्स यहाँ पे देसी घी का इस्तेमाल करना है, इससे सरसों का साग बहुत ही स्वादिष्ट बनता है।
तो घी हमारा गर्म हो गया है तो इसमें हमने डाल दिया है छः सात कली लहसुन, इसे साबुत ही यानी कि इसे खड़ी खड़ी ही, इसे थोड़ी सी साग जो है देखने में बहुत ही अच्छी लगती है और लहसुन जो है वो साग में तो अच्छी लगती ही है, तो इसलिए हमने यहाँ पे डाल लिया है। तो इसको थोड़ा सा हम इसे हल्का सा ब्राउन होने देंगे। अब इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हींग। अब इसमें डाल देंगे हम दो हरी मिर्च को हमने इसे लंबे में कट किया है। उसके साथ ही हमने यहाँ पे डाल दिया दो साबुत लाल मिर्च। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस तड़के को हम डाल देंगे साग में। तो इस तरह से थोड़ा सा इसे ऊपर से डाल देंगे ना फ्रेंड्स, देखने में तो अच्छी लगती है, खाने में भी इसका स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। तो यदि आप लास्ट वाला स्टेप ना करना चाहें तो लाल मिर्च और हींग को जब हम टमाटर का तड़का तैयार कर रहे थे तभी आप उसमें डाल के इसे एक साथ ही आप तड़का लगा। तो ये लीजिए दोस्तों, सरसों का साग हमारा बनके हो गया है तैयार, एकदम आसान तरीके से और बहुत ही स्वादिष्ट हमारा सरसों का साग बनके तैयार हो गया है। एक बार आप मेरे तरीके से बताए गए सरसों के साग को ज़रूर से बनाइएगा और इसी के मज़े उठाइएगा। यदि मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर कीजिएगा। और साथ ही फ्रेंड्स, नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब को आप ज़रूर से प्रेस करें और उसके साथ ही में बेल आइकन को भी हिट कर दें, जिससे कि आने वाली आपको सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो जल्दी मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।